दोस्तों गुड स्वाद के साथ ही सेहत का भी खजाना है इसका सेवन करने से ना सरा मुझ का स्वाद या नहीं बदलता बल्गी इसमें से कई विमारियों से आप मुक्ति भी पा सकते हैं हम मेंसे कई लोगों अपने घर में बजर्गों को देखा होगा कि दोपयार या रात का खाना खाने के बाद गुड का एक टुड़ा मुँ में डालकर पानी पीते थे साथ ही वे हमें भी गुड़ खाने की हमेशे सलाद दिया करते थे ऐसा इसलिए एक जोगी गुड़ के कई स्वास्ते लाव है इसे नियमीत रूप से खाने से मासिक धरम गुटनों का दर्द अस्थमा में आराम मिलता है और जिस दिन आप बहुत ज़्याद ठके हुए हो उ कई जानते हैं दूद को गुड़ के साथ खाने से होने वाले फाइदों के बारे में रक्त को शुद करें गुड़ रक्त को अच्छी तरह से शुद करता है और इसे रुजाना अपने आहार में शामिल करें पेट ठीक रखें पाचिन के रिए से जुड़ी सबी समस्याओं क गुड़ खागर दूर किया जा सकता है जोड़ों का दर्द दूर करें गुड़ खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है दोस्तों अगर रुजाना गुड़ का एक छोटा पीस अद्रक के साथ मिलाकर खाय जाए तो जोड़ों में मजबूती आएगी और दर्द भी दूर हो जाएगा, खूब सूर्ती बढ़ाए, इसे खाने से तवचा मुलायम और स्वस्थ बनती है, बाल भी अच्छी हो जाते हैं, साथ ही मुहांसे और एकने भी ठीक हो जाते हैं, पीरियर्स के दर्द से अराम, पीरियर्स में दर्द होता है तो महिलाओं को इसका सेवन जरूर करना चाहिए, पीरियर्स शुरू होने इसके एक अफ़ते पहले एक चमच गुड़ का सेवन रुजाना करें, प्रेगनेंसी में एनेमिया नहीं होता, दोस्तों प्रेगनेंट मह मेलाओं को रोजाना गुर्ड़ खाने की सिर्दा दी जाती है, जिस से उने अनीमिया ना हो, अनीमिया होने पर मेलाएं जल्दी ठक जाती हैं और उन्हें कमज़ोरी आने लगती हैं। मास पेशों की मजभूती के लिए रुजाना एक गिलास दूद में थोड़ा सा गुर्ड डाल कर पिए तो आपको लाव होगा ठकान दूर करने के लिए रुजाना तीन चमज गुर्ड दिमें तीन बार खाए अस्थमा के लिए अगर आपको अस्थमा की दिक्कत है तो घर में गुर्ड और काले तिल के लड़ू बना कर खाए और उसके बाद एक गिलास गरम दूद का सेवन करें फिर देखिए आप अस्थमा में आपको कैसे आराम मिलता है मोटापा नहीं बढ़ता गुर्ड को अगर दूद या चाय में शक्र के जगह डाल कर खाया जाए तो मोटापा नहीं बढ़ता तो उसके शक्र का सेवन आपको मोटा कर सकती है तो दोस्तों ये था दूद में गुर्ड डाल कर खाने के फाइद है अमीद है आपको जानकर ये अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जूर करें ताकि वो भी इसका फाइदा उठा सके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारिया लेकर आते रहेंगे तो जुड़े रेमेडिय अपडेट्स के साथ नोशकर धन्यवाद